Friends welcome back to my another video. तो aktu के जो भी स्टूडेंट है वो बहुत परेशान थे इस समय, क्योंकि aktu के exam cancel कर चुके हैं। आप नोटिस आई थी कि इसमें एन पी टी वाई वाले पास exam दे पाएंगे, तो वही उसी को लेकर एक बहुत स्टूडेंट aktu के परेशान थे कि aktu के exam cancel हुआ है, किसका किसका exam cancel हुआ है, किसे exam देना है किसे नहीं देना है। तो मेरे पास बहुत से क्वेश्चन आए, बहुत से कमेंट आ रहे थे कि हम लोग को exam देना है कि नहीं देना है। तो वही मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि किसे किसे exam देना है किसे नहीं देना है। तो वीडियो क्लास तक वॉच करिएगा, वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक वॉच करिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा, नहीं तो आप लोग समझ नहीं पाएंगे, कुछ प्रॉब्लम हुई तो आप बाद में मुझे ना कुछ कहिएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, एक स्टूडेंट ने कमेंट किया है कि फोर्थ ईयर वाले देंगे जिनका सेकंड ईयर का देना है कि फिर भी एन पी टी वाई नहीं लगा है। तो आप लोग यह ध्यान दीजिए कि aktu ने नोटिस जारी की थी, उसमें बताया था कि जिन पर एन पी टी वाई या एन पी एफ वाई show कर रहा है वही लोग aktu के exam दे सकते हैं, जो ये वाला सेमेस्टर वाला exam हो रहा है। लेकिन आप लोग यह ध्यान दीजिए किसी बहुत स्टूडेंट ने कि बहुत स्टूडेंट क्या नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट में नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट में क्या है तो hundred percent student N P T Y N P F Y किसी किसमें नहीं शो हो रहा है। उसमें केवल आप वो एक एन पी ईयरली बैक लग रही है, लेकिन एन पी वाई नहीं शो कर रहा किसी के इसमें, N P F Y N P T Y. तो जो स्पेशली फोर्थ ईयर वाले हैं तो उन लोगों को सभी exam देना है, फोर्थ ईयर वालों को कोई exam नहीं छोड़ना है। सभी आप लोग सभी exam दीजिए, अपने पूरे exam सेंटर जाइए, exam अपना दीजिए। ये रही फोर्थ ईयर वालों की बात, तो फोर्थ ईयर वालों को कोई exam नहीं छोड़ना है। और एक बात ध्यान रखिए, किसी के इसमें भी N P T Y N P F Y नहीं शो हो रहा है, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो ये हो गई फोर्थ ईयर वालों की बात। उसके बाद अगला देखते हैं, अगला कौन है। उसके बाद एक, एक ये स्टूडेंट ने कमेंट किया है कि भाई मैं भी फार्मा सेकेंड ईयर में हूँ, मैंने exam दे दिया है कल, तो आगे का नहीं देना है कि और जो कल दिया है exam उसका क्या होगा फिर। और एक बात और आप लोग को बता दूं, आप लोग को पता भी होगा कि जो अभी exam फॉर्म भर गए थे, जो exam फॉर्म भर जा रहे थे वो थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर बस का भर जा रहा था, सेकेंड ईयर का नहीं भर जा रहा, सेकेंड ईयर और फर्स्ट ईयर का नहीं भर जा रहा था। ये पता नहीं किस कॉलेज के स्टूडेंट हैं, इन्होंने सेकेंड ईयर के exam फॉर्म फिल करवा दिया है। अब ये तो इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं। इनमें इन्होंने exam भी दे दिया, इन्होंने देखो यहाँ पे exam बता रखा है कि मैंने exam भी दे दिया है, तो इनका पता नहीं क्या हो सकता है। लेकिन जो केवल फॉर्म फिल किया जा रहा था वो थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर का फॉर्म फिल किया जा रहा था, क्योंकि जो थर्ड ईयर में थे उनकी ईयरली बैक लग रही थी, तो उन लोग को चांस दिया गया था सीओपी करवा के। जो फोर्थ ईयर थे उनको भी एनपीटी लगे तो उनको भी यही चांस दिया गया था, तो उन लोग के लिए फॉर्म भर गया था, ना कि सेकंड ईयर फर्स्ट ईयर के लिए फॉर्म नहीं भर गया था। तो इसलिए जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले हैं उन लोग के फॉर्म नहीं भर गया था, तो आप लोग exam मत दीजिए अभी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर। आप लोग का सेकंड पेज में भी फॉर्म भर जाएगा तब आप लोग का exam होगा। इसके बाद जो दूसरा कमेंट है वो देखते हैं क्या है। इसके बाद जो कमेंट है, भाई मैं भी फार्मा थर्ड ईयर फिफ्थ सेम में हूँ और मेरा फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में बैक है, तो क्या मुझे exam देना है या नहीं देना है। इसके लिए आप सुनिए, आप लोग थर्ड, थर्ड ईयर में हैं, आपकी फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में बैक है, तो फ़र्स्ट ईयर का तो आप एकदम एग्ज़ाम देना है, कन्फर्म है आप लोग को कि एग्ज़ाम देना है फ़र्स्ट ईयर का, क्योंकि फ़र्स्ट ईयर का कारण आप लोग की एन पी टी वाई लग रही है। जो एन पी टी वाई लग रही है वो आप लोग की फ़र्स्ट ईयर कारण लग रही है, तो आपको फ़र्स्ट ईयर के एग्ज़ाम तो कन्फर्म देना है। और रही बात सेकेंड ईयर की जो है, तो कुछ कुछ कॉलेजों में क्या हुआ है, बहुत से भी सुनने में आ रहा है, कुछ कॉलेजों में एग्ज़ाम देने दे रहे हैं और कुछ कॉलेजों में एग्ज़ाम देने नहीं देने दे रहे हैं। कुछ कॉलेज में एग्ज़ाम देने दे रहे हैं, कुछ कॉलेजों में नहीं देने दे रहे हैं। हो रहा है नहीं हो रहा, कुछ जगह में हो रहा है एग्ज़ाम सेंटर में, कुछ जगह में नहीं हो रहा है। तो इसके लिए आप लोग अपने एग्जाम सेंटर में जाइएगा। यदि वहाँ आप लोग का फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर दोनों की एग्जाम करवा रहे हैं थर्ड ईयर वालों के लिए, तो आप लोग वहाँ अपना एग्जाम दीजिएगा। नहीं करवा रहे हैं तो आप लोग अपना वहाँ बात करिए। फ़र्स्ट ईयर की एग्जाम मत छोड़िए किसी भी कंडीशन में, क्योंकि आप लोग को फर्स्ट ईयर का दोबारा चांस नहीं मिलेगा, क्योंकि फर्स्ट ईयर की स्पेशली आप लोग को चांस दिया गया है। और रही बात सेकंड ईयर, तो सेकंड ईयर का भी आप लोग को चांस फ़ेज़ टू में दे सकते हैं। फ़ेज़ टू में जब फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का पेपर होगा रेगुलर वाला, तब आप लोग को चांस दिया जाएगा। तो इसलिए आप लोग ये फर्स्ट ईयर वाला पेपर ना छोड़िए, सेकंड ईयर वाला बाई चांस आप लोग के एग्जाम सेंटर पेपर नहीं देने दिया जा रहा है, तब आप लोग का ये फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के साथ रेगुलर वाले के साथ करवाया जाएगा आप लोगों को पेपर। लेकिन आप फर्स्ट ईयर वाला पेपर ना छोड़िएगा। ये आप लोग को बात क्लियर हो गई होगी, आप लोग को नहीं क्लियर हुई तो कमेंट करके बता दीजिएगा। इसके बाद अगला देखते हैं। इसके बाद एक कमेंट और आया, इसमें लिखा है, सर मैं थर्ड सेमेस्टर में हूँ, मेरी सेकंड सेमेस्टर में बाइक आई है, पंद्रह को पेपर है, एडमिट कार्ड आ भी गया है, तो क्या मैं पेपर देना जाऊँ? लेकिन आप लोग अभी फिर मैं आप लोग को बताया कि जो थर्ड ईयर में है और फोर्थ ईयर में है, केवल उन्हीं के लिए पेपर हो रहा है, ना कि फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वालों के लिए नहीं हो रहा है। अब पता नहीं कुछ कॉलेजों में भरवा दिए गए हैं, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर फॉर्म भरवा दिए गए, तो वो अभी नहीं मान्य होगा वो वाला। तो आप लोग जो थर्ड ईयर है वो फोर्थ ईयर है वही बस पेपर देंगे, और जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में है वो लोग पेपर नहीं देंगे अभी। उन लोग का पेपर अभी फरवरी में सेकंड फ़ेज़ में होगा, फ़ेज़ टू में होगा, जो कि फरवरी और मार्च में होगा, फरवरी और मार्च में होगा, तब आप लोग देंगे पेपर। इसके बाद जैसे आप लोग ये देख सकते हैं, ये यूनाइटेड कॉलेज है, नैनी प्रयागराज में है, तो इसमें यहाँ पे एग्जाम करवाया जा रहा है। United group of institution Naini Prayagraj में एग्जाम हो रहे हैं। तो यही मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि कुछ जगह पे आप लोग के एग्जाम हो रहे हैं और कुछ जगह पे आप लोग एग्जाम नहीं हो रहे। तो जो भी स्टूडेंट है फर्स्ट ईयर की बैक हो या सेकंड ईयर की बैक हो, जो कि थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में जो भी है, थर्ड स्पेशली थर्ड ईयर वालों, क्योंकि फोर्थ ईयर वालों को तो एग्जाम देना ही देना है, क्योंकि उनको सेकंड ईयर का एन पी टी वाई लग रहा है, उन्हें एग्जाम देना ही देना, हर कंडीशन में देना है। और रही बात थर्ड ईयर वालों की, तो थर्ड ईयर वालों के फर्स्ट ईयर वाला कन्फर्म देना है, इन्हें कि फर्स्ट ईयर वाला कन्फर्म देना है एग्जाम। और उसको उन लोगों का थर्ड ईयर वालों को सेकंड ईयर का जो एग्जाम है, कुछ जगह करवाया जा रहा है, कुछ जगह नहीं करवाया जा रहा है। फिर भी आप लोग अपने एग्जाम सेंटर में जाएँ और वहाँ देखें, यदि आप लोग करवाया जा रहा है तो करें, आप लोग एग्जाम दें। अगर नहीं exam exam सेंटर में एग्जाम हो रहा है तब आप लोग सोचें कि आप लोग का फेज टू में होगा। लेकिन आप लोग घर ना बैठें, एग्जाम पढ़ा पढ़ाई करके एग्जाम सेंटर में जाएँ। आप लोग के लिए सेकेंड ईयर वाला एग्जाम हो रहा है थर्ड ईयर वालों का, तब आप लोग एग्जाम जरूर दें। इसलिए घर में कोई ना बैठे या किसी को मैसेज देख के ये ना सोचे कि हाँ exam cancel होगा तो एग्जाम नहीं cancel हो किसी का। कुछ जगह करवाया जा रहा है, कुछ जगह एग्जाम नहीं करवाया जा रहा है। अभी एक बहुत बड़ी मिस्टेक है, उसमें एक अपना कुछ भी कर सकता है, इसलिए आप कोई भी चांस मिस मत करें।
इसके बाद और आगे देख रहे हैं, जैसे आप लोग देख सकते हैं एक और ये कॉलेज है, इस कॉलेज में भी एग्जाम करवाया जा रहा है, ये वाले कॉलेज में भी। तो वही मैं आप लोग को बता दिया हूँ कि आप लोग कोई भी घर में ना बैठें, आप लोग फर्स्ट ईयर का कन्फर्म exam देना है, फर्स्ट ईयर का exam छोड़ना ही नहीं है आप लोग को। जो थर्ड ईयर वाले हैं उन लोग को फर्स्ट ईयर के exam किसी भी कंडीशन में छोड़ना, क्योंकि आपके पास ये लास्ट चांस है बैक वाला। यदि इसमें बैक नहीं क्लियर कर पाएंगे आप लोग तो आपकी ईयरली बैक लग जाएगी। तो जो थर्ड ईयर में है और फर्स्ट ईयर वाला exam किसी कंडीशन नहीं छोड़ेंगे। और रही बात जो थर्ड ईयर वाले को जो सेकंड ईयर वाला कैरी ओवर वाला है, सेकंड ईयर वाला कैरी ओवर वाला, तो आप लोग उसे एक बार बाई चांस आप लोग कॉलेज में जैसे जिस जहाँ सेंटर आप लोग गए वहाँ यदि पेपर नहीं हो रहा है तो आप लोग वहाँ जाके एक बार सेंटर देख लीजिए, पेपर नहीं हो रहा तब आपको फेज टू में होगा, मान लीजिए तब आपका फेज टू में होगा। यदि वहाँ सेंटर में हो रहा है पेपर तो आप लोग वहाँ दीजिए। जैसे ये वाले कॉलेज में यहाँ पेपर करवाया जा रहा है सेकेंड ईयर वाला, नहीं तो थर्ड ईयर में उनका जो सेकेंड ईयर में बैक है सी ओ पी उनके exam करवाया जा रहा है। तो ये वीडियो में आप लोग को बताना चाह रहा था, तो आप लोग को पता चला गया होगा स्पेशली। और फिर आप लास्ट में एक बार फिर बता दूँ, आप लोग घर में कोई नहीं बैठेंगे। जैसे थर्ड ईयर वाले फोर्थ ईयर वालों को तो exam होगा उनका कन्फर्म, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं। बचे थर्ड ईयर वाले, थर्ड ईयर वाले बचे सेकंड फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर बैक है, फर्स्ट जैसे फर्स्ट ईयर बैक है सेकंड ईयर बैक है। फर्स्ट ईयर को आपको किसी भी कंडीशन में कैरी ओवर पेपर छोड़ना नहीं है। यदि फर्स्ट ईयर का आप चांस छोड़े तो आपकी अर्ली बैक लगे कन्फर्म है, आपको दोबारा मौका नहीं देगा, क्योंकि इस बार आपको मौका दिया गया थर्ड ईयर को फर्स्ट ईयर के लिए जो बैक है। अब बात हुई थर्ड ईयर की, जो सेकंड ईयर की बैक है, तो सेकंड ईयर में कुछ कॉलेज में हो रहा है, कुछ का देखो कुछ कॉलेज में हो रहा है, कुछ कॉलेज में नहीं हो रहा है। तो जिस भी कॉलेज में हो रहा है तो आप लोग अपने कॉलेज में जाएं, exam सेंटर में जाएं जहां पेपर हो रहा है, तो आप लोग वहां पेपर दे दिया आपका हो रहा है। और जहां नहीं हो रहा तो आप लोग न देखिए ना जा वहां आप लोग जाइए, यदि नहीं हो रहा है तब आप लोग वहां बात करें तो आप लोग का फेज टू में होगा। इसलिए कोई भी घर में बैठे किसी मैसेज को देख के आप लोग पेपर मत छोड़िए और कॉलेज जाइए, अपने सेंटर जाइए, exam सेंटर तैयारी करके, यदि वहाँ पेपर हो रहा है तो exam दीजिए। यही मैं आप लोग को बताना चाहता था इस वीडियो में। तो वीडियो अच्छा लगा हो आप लोग को, आप लोग को पूरा पता चलेगा किसे पेपर देना है किसे पेपर नहीं देना है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके बताइएगा। और फिर से बता दे रहा हूँ कि जो फर्स्ट ईयर है और सेकेंड ईयर उन लोग का exam फॉर्म नहीं भर गया है, उन लोग का exam फॉर्म अभी नहीं भरना था और उन लोग का पेपर भी, भी नहीं होगा, उन लोग का पेपर फेज टू में होगा। ये केवल थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर वालों का फेज वन में पेपर हो रहा है। इसी साथ मैं अपने वीडियो को यहीं पिंड करता हूँ। कमेंट करके बताइए जिसे इन्फॉर्मेशन पता चलेगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो।